तो मैं इस वक्त इस पूल के उपर से गुजर रहा हूं और दूसरे साइड जाने के लिए बहुत जाद प्रावलम आज यहां पर तो मच्छी पकरने का चक्कर में कपड़े तो जरूर गिले कर लिए पर एक भी है यह हमारा चाई बनदा है गोड मारिंग दोस्तों वेलकम बै कहने के घुमते हैं ब्लॉग भी सूट हो जाए अगर आप लोगों की जितना अच्छा सा अच्छा हो सकता है इंफर्मेशन के साथ ब्लॉग भी परवाइट करा सकते हैं तो फिलाल आगी की और चलते हैं तो आज के जो पर ग्राम है बाबु राज मुझे लेके जा रहे हैं भूमाने के लिए और हलाकि यह बाबु राज का पीछे रूम है यहीं पर रहते हैं मेरे रूम से थोड़ा हट करके तो आज यहीत की छुट्टी है तो मैंने का चलो घूमने के लिए चलते हैं पास में यह बहुत अच्छा पहले से वादी नमर है और इनको भी दिखा देत हैं और हम भी देख लेते हैं क्यों तो फिलाल आगे को और चला जाए तो यहाल आ रहा तो गाड़ी स्टार्ट करते हैं भूमने के लिए जाने की तैयारी में गाड़ियां भी आ चुकी है और इस गाड़ी के अंदर है बाबु राज इस गाड़ी को ले करके यही आए और आप यही पहले से बैठें क्यासे बहुत बढ़ी तो फिलाल आगे कि और चला जाए तो सीट बढ़ा लगा लगा लगो कि सेप्टी फस्ट है आगे चलने से पहले क्यों ना मूट फ्रेस कर लिया जा चाइपी करके तो चले दीमा रेस्टरेंट यह हमारा चाइव अनक्यों तो चाइक ऐसा रहा बहुत बढ़ी है बहुत अच्छा रहा इस पेशल चाइव अनमायों बिचारे से कटिंग चाय में उसे बहुत बहुत अच्छा रहा यहां से तो मूट फ्रेस कर लियों चाइपी करके फिलाल आगे के और चलके इस पहलेस पर मैं आया हूँ यह वादी के लिए यह आप लोग पीछे देख सकते हैं कि हांका क्या ना जा रहा है इस वक्त हलाकि बहुत ज्यादा भीर है जहां तक नजरे जा रही है ऐसा लग रहा है कि स्रिफ पुर्ता पी पजामा की सिवा कुछ भी नहीं दिख रहा है बहुत ज्यादा तो मैं आपको फ्रेंट यह इस साइड का जा रहा है आप दूर तक जहां भी दिखेंगे तो बंदे बड़े बड़े हैं तो मैं इस वक्त पूल के उपर से गुजर रहा हूं दूसरे साइड जाने के लिए बहुत जादा प्रावलम आज यहां पर पार्किंग को लेकर के बाई-जान आप पहली बा बहुत जादा मेले के हिसाब से बहुत जादे इस फ़क भी और आगे भी और मैं इससे पहले फिर मीचे वोट देखा तब भी नहीं और मच्छी इतनी सारी है जिसकी जवाब में आप लोग दिखा दे तो आप लोग देख रहे हैं इतना सारा है यहां पर तो आगे की और च अल्म भी क्या कर रहे हों फच्छी पकर अच्छा पगडा रहे हम पट्रा नियुद आप लोग देखो वह किपने सारे है कि चलो बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है बढ़ी है वह भी साइड में बीच में पानी में जाने की जोरत नी साइड में बैठके ही पकरो कि कहाँ अंदर डाल रखों कोई आएगा तो मैं उसे पकर लूँगा कि तो मच्छी पकरने का चक्कर में कपड़े तो जरूर गिले कर लिया पर एक भी मच्छी हाथ में नहीं आया क्योंकि बहुत छोटे-छोटे जो मच्छी होते हैं वह कुछ ज्यादा ही चालाक होता है और यह खान साब भी लगे पड़े पकरने में यह भी अभी तक एक भी न करने के चक्कर में इस पॉइंट को घूम घूम के बहुत मज़ा आया बभुलाल साथ पहली बार इतना मज़ा आया होगा क्योंकि बहुत अच्छा यहां का मोसं में जो पाहारों को पर से जहरने जो गिटते ना पानी इस पर कुछे बंद कर रखा है चुट्टी की वजह से क्योंकि यहां पर एक भी सौधी नहीं दिए जिदर भी देखो सिर्फ पाकिस्तान ही पाकिस्तान है तो आप चलते हैं दूसरे पॉइंट पर दूसरे पॉइंट पर चल करके देखते हैं क्यों अगर इस जिगह आप लोग भी घूमने के लिए आना चाहते हैं यह रियाद एक्जिट नमर 24 के नीचे लगता है वादी नमर तो यह वादी नमर के अरिया है है बहुत बड़ा है यह अरौंड शेया साथ किलोमेटर का यह एडिया है चाहे जिट नमर आप 24 आए या एक्जिट नमर 26 आए अगर एक्जिट नमर 26 आते हैं तो नहदी के पीछे सी रास्ता है नीचे उतरने का अब मैं बहार के और निकल रहा हूं तो यह बहार का एडिय कि यहां मिल गया खेट पैपसी ले लिया हूं और इस पैपसी को पीते विए पार्किंग की और चल रहे हैं पैदल हाला कि पार्किंग यहां से सोचा जाए तो 200 मिटर के आसपास मैं पार्क के आओं गाड़ी को उखलाल वहां चलते हैं बहुत अच्छा लगा आज कहें बह प्रत्त रहे हैं जरूर लगों को क्या लगा मुझे कमेंट करके जिरूर बताईएगा और इस विलोग को जादा लंबाना करते हुए यहीं समाप्त करते हो तो मिलते हैं आप लोगों से किसी नेक्स वीडियो में और किसी नेक्स विलोग के साथ तक लिए खुदा हाफीज